प्रॉब्लम है, मेंटल इशू है, डायग्नोसिस भी बन चुका है, लेकिन एक्सेप्टेंस नहीं है। देखिए, अगर कोई भी साइकेट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट या कोई डॉक्टर आपसे आपको कभी डायग्नोस किया है कि आपको Depression, anxiety, OCD या PTSD है और उसकी दवाइयाँ चल रही हैं, या आपको एडवाइस किया और आपने गुस्से में वो चीज़ शुरू नहीं की कि नहीं मैं तो मेंटल पेशेंट नहीं हूँ। पहले तो ये बारीकी समझिए आप, मेंटल क्या होता है। देखिए, mental health एक बहुत बड़ा समंदर है, तो उसके अंदर जो एक लेमन की सोच होती है ना, पागल वर्ड मेंटल, तो आप मेंटल थोड़ी हो। देखिए, अगर किसी को स्ट्रेस की वजह से Depression के सिम्टम आ रहे हैं या OCD के सिम्टम आ गए या मानो anxiety हो गई, तो वो mental health में आती जरूर है, लेकिन आप मेंटल वर्ड सुन के ये ना सोचे कि आप पागल हो, क्योंकि कहीं पर भी अगर आप बात करोगे आ, किसी अपनी सिटी की, जहाँ पर खासतौर अगर मैं Delhi की बात करता हूँ तो यहाँ पर जैसे कि बहुत corporate life है, बहुत भागा दौड़ी की लाइफ है, बॉम्बे है, पुणे है, ये सब बिजी सिटी है, Bangalore है, स्ट्रेस तो सबको होता है। लेकिन देखिए, जब वो डिसऑर्डर की तरफ जाता है, यानी कि इतना ज्यादा हो रहा है कि आपकी जो नॉर्मल लाइफ है उस पर इफेक्ट हो रहा है, तब फिर आपको डॉक्टर की जरूरत होती है। और उसको भी मतलब आप खा के दवाइयों को या फिर yoga या आप अच्छे काउंसलर के साथ मिलके आप उसको बैलेंस करके वापस ठीक हो सकते हैं। तो ये एक सपोर्ट लेना कोई बुरी बात नहीं है। जिम जाते हो आप, आपकी आपकी टमी बाहर है, आपका थोड़ा लेथार्जिक बॉडी है, तो आपको फिट रहना, आप जिम जाते हो, उसमें तो नहीं शर्म आती है आपको। तो फिर mental health में अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको इसमें क्या शर्म। तो अगर आप अगर आपको लगता है, खुद से फील होता है, या आपके घर में आपके जो फैमिली मेंबर में से किसी ने ये महसूस किया है कि आपको कुछ ऐसी Mental Illness हो सकती है, तो उसको एक्सेप्ट करें, उनसे झगड़ा ना करें और किसी भी नज़दीकी साइकेट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट या न्यूरोमाइंड में आके हमारा परामर्श लेके हमसे मिलिए। ये कॉन्फिडेंशियल होता है पूरी तरीके से, तो उसमें एटलीस्ट आपकी ये हेल्प हो जाएगी। अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आ भी रही है तो उसका समय से इलाज हो जाएगा और फटाफट आप ठीक हो गए, अपनी लाइफ में चले, किसी को पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आप डॉक्टर के पास आते हैं तो डॉक्टर के पास खासतौर पर mental health में कॉन्फिडेंशियल रखी जाती हैं चीज़ें। तो अगर आपको ऐसा कुछ है, उसे एक्सेप्ट करके अपनी लाइफ को बेटर कीजिए, ना कि उससे दूर भाग के और झगड़ के उसको और खराब करके वर्स्ट कीजिए, क्योंकि आपकी लाइफ भी खराब होगी और जो आपके साथ पार्टनर है या जो आपके फैमिली मेंबर हैं या आपके ऑफिस के जो माहौल है वो आपकी वजह से खराब होगा, उससे फिर आपको रिग्रेट होगा। तो ये एक स्नोबॉल है जो बड़ा होता चला जाएगा और उसके बाद आप इस प्रॉब्लम में धंसते चले जाएंगे। तो ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कहीं से कभी भी किसी ने एडवाइस किया या आपको खुद से लगता है कि मेरे अंदर वो वो सिम्टम आ रहे हैं जो अलग-अलग कभी डॉक्टर का कोई वीडियो देखा हो, किसी ने बताया हो कि आपको ये सिम्टम है तो आपको ये हो सकता है, तो एक कंसल्टेशन लेने में कुछ नहीं चला जाता। कंसल्टेशन में कोई बहुत बड़ी फीस तो होती नहीं है, तो आप किसी डॉक्टर से बैठ के अपने बारे में एक असेसमेंट करा के अपनी एक रिपोर्ट बनवा लेते हैं। अगर उसके अंदर वो क्लीन शीट दे देते हैं कि नहीं आप बिल्कुल ठीक हैं, तो भी बहुत अच्छी बात है। क्योंकि कई बार होता है कि एक स्ट्रेस इतना ज़्यादा वर्कलोड हो जाता है कि उसकी वजह से भी ना कई बार Depression के सिम्टम मैच हो जाते हैं, पर उसका डिफ्रेंशिएशन एक स्पेशलिस्ट कर सकता है, तो उसके पास जाके मिलना कोई बुरी बात नहीं है।
तो अपनी mental health को सही रखने के लिए अगर आप चाहते हैं किसी के साथ मिलके अपनी एक असेसमेंट बनवाना जिसमें आप खुद से सेटिस्फेक्शन हो जाए कि हाँ मुझे ये प्रॉब्लम है, नहीं है या है तो कितनी है, तो बिल्कुल निसंकोच जाइए, परामर्श लीजिए और अपनी mental health को ठीक रखिए। Mental health ठीक रहेगी तो सब कुछ ठीक रहेगा और खुश रहिए अपने जीवन में। और कोशिश कीजिए कि घर पर अपने एक अच्छा माहौल बना के रखें, स्ट्रेस एनवायरनमेंट से दूर रहें और अपनी लाइफ में खुश रहें। Thank you.